Hello friends, आज हम आपको home science का practice set solve कराएंगे और ये सारे question important है तो इस वीडियो को आप last टक देखें और please इस वीडियो को like करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें जिससे मेरी चैनल की सारी update मिलती रहें तो चलिए start करते हैं आज का practice set first question है परिसंचरण तंत्र का कार है ये सारे ही कार परिसंचरण तंत्र के हैं ए है सरीर के सभी भागों में पोसक तत्त पहुचाना बी है अनुपयोगी पदार्थों को एकत्र करके उतसर्जन तंत्र को सौपना c है oxygen को सरीर की समस कोशिकाओं तक पहुचाना तो ये सभी कार जो है वो परिसंचरण तंत्र जो है करता है second question है रक्त परिभ्रमण का केंदर इस्थल क्या है रक्त परिभ्रमण का केंदर इस्थल जो है वो हिर्दे होता है थर्ड कोश्चन है रक्त का सुधी करण कहा होता है तो रक्त का जो सुधी करण है वो फेफडे में होता है फोर्थ कोश्चन है रक्त में पाया जाने वाला पीला सा एक पदार्थ तरल पदार्थ है वो क्या कहलाता है वो प्लाजमा कहलाता है रक्त में पाया जाने वाला पीला सा जो पदार्थ है वो प्लाजमा होता है 5 question है प्लाजमा में पाई जाने वाली प्रोटीन प्लाजमा में पाई जाने वाली कौन सी प्रोटीन होती है तो ये तीनों ही प्रोटीन होती है ग्लोबियूलीन, फाइब्रीनोजन और अल्ब्यूमीन इस लिए ग्लोबियूलीन शरीर के लिए आवश्चक है क्योंकि इसका अंशर है C इसमें अनेक बिमारियों से सरीर को बचाने के लिए एंटी वाडिज पाये जाते हैं इसलिए ग्लोबिन जो होता है वो सरीर के लिए आवश्यक है। 7. बच्चों की यौन अंगों के प्रतिजिग्यासा को बढ़ने से कैसे रोका जा सकता है। इसका अंसर है A. उनकी रुची, संगीत, कला, निर्त या किसी रचनात्मक कार की तरफ लगानी चाहिए। 8. बालिकाओं को किस समस्या का पूर उनमूलन होना चाहिए। कौन सी समस्या है जिसे जड़ से मिटा दिना चाहिए तो वो है यौन उत्पीडन समस्या। नाइन कोश्चन है मस्तिस्क सोथ क्या है इसका अंसर है सी मस्तिस्क की सूजन अर्थात वायरस संक्रमढ़ी वह मस्तिस्क सोथ कहलाता है टेन कोश्चन है ग्यारा जोडी ग्यालियन पाए जाते हैं तो ग्यारा जोडी जो ग्यालियन है वो वच्छ में पाए जाते हैं 11 कोश्चन है मादक वस्तुओं का मस्तिस्क पर निम्निमे से क्या प्रभाव पड़ता है तो ये सभी प्रभाव पड़ता है पहला है आत्म संयंग की भावना लुप्थ हो जाती है, B है विचार सक्ति छिण हो जाती है, C है केंद्रिये तंत्रिका तंत्र वा तंत्रिकाओं का उचतर केंद्र दुर्बल हो जाता है, तो ये सभी effect डालते हैं टोल कोईशन है, तंत्रिका तंत्र के कौन से प्रकार में मस्तिस्क अथ्वा सुस्मना की सहायता के बिना ही तंत्रिकाओं जो हैं, वो क्रियासील रहती हैं, तो वो होती हैं सोयत तंत्रिकाओं जो होती हैं, वो स्वयम ही क्रियासील होती हैं, सोयत तंत्रिकाओं तंत्रिकाओ है मेरी रज्जों में पाया जाने वाला कौन सा पदार्थ ह आकृती में दिखाई देता है तो ह आकृती में जो दिखाई देता है उसे धूसर द्रव कहते हैं धा को कैसे लिखते हैं डी एच तो एच इसमें आ गया ना तो इससे आप याद कर सकते हैं कि धूसर इसका अंसर हो सब्सक्राइब व नहीं है in 15 कोश्यन में फ्रॉयट के अनसार विकास की अवस्था नहीं है तो फ्रॉयट के अनसार जो गर्भह अवस्था होती है वो विकास की अवस्था नहीं होती है इन्होंने जो इश्टेज्जज दी है श्रॉयच की जैसे ओर Wallace सेवंटीन कोश्चन है जन्म के बाद विकास की कितनी अवस्थाओं में बाटा गया है तो जन्म के बाद विकास को छे अवस्थाओं में बाटा गया है 17 question है पूर बाला वस्था की उम्र है पूर बाला वस्था की उम्र जो है वो 2 से 0 से लेके 4 यर तक मानी जाती है और 6 वस्था की उम्र कौन सी होती है वो 0 से लेके 2 यर्स तक मानी जाती है वैसे तो इसमें option होना चाहिए था कि 224 लेकिन इसमें option नहीं है तो ये 0 से 4 वर्ष तक चलती है पूरवाला वस्ता तो इसी को ही answer के देंगे इसका 19 question है और सकताओं से प्रहावित होने वाले तत्तो हैं जो और सकताओं की पूर्थ के नियम है और सकताओं की पूर्थ की जो नियम है ये सबी है जैसे सारी रिक्रष्चना संस्कृती वाता वरण वा आदते ये सबी उसके अंतरगत आएंगे 21 question जब व्यक्ति की आवसकता की पूर्थ नहीं हो पाती है तो उसे दुख होता है जिसे क्या कहते है जिसे हम लोग भगनाशे कहते हैं तो इसका अंसर है कल्पना अनेक कल्पना करता है तथा वह कभी यथार्थता से दूर भी निकल जाता है वेक्ति की आसकता पूर्थ में बाधक कारक है तो वेक्ति की जो भी आसकता है उसकी पूर्थ की बाधक जो अज्यानता भी होता है निर्धनता भी होता है और वह समाजिक मानताएं भी इसके अंतरगत आएंगे 24. तंत्रिका तंत्र का मुख अंग है तंत्रिका तंत्र का मुख अंग जो है वो है मस्तिस्क 25. बुद्धिमान वेक्ति के प्रमस्तिस्क में धूसर द्रव की मोटाई कैसी होती है तो जो बुद्धिमान वेक्ति होता है उसके प्रमस्तिक में धूसर द्रव की जो मोटाई है वो अधिक होती है 26. मानविय वा पाश्विक प्रवितियों का भेद मस्तिस्क के किस भाग के दौरा होता है तो मानो और पसु में जो भेद होता है वो प्रमस्तिस्क के कारण ही होता है 27. प्रमस्तिस्क में भारी चोट लगने पर क्या इस्तिती हो सकती है प्रमस्तिस्क पे अगर भारी चोट लगती है तो कभी-कभी बेहोसी भी आ सकती है कभी इस्मर्ण सकती भी नश्ट हो सकती है और कभी-कभी मृत्वी हो सकती है उप्युक ये सभी अंसर होंगे 28 question है मस्तिस्क के किस भाग को सरीर के संतुलन का केंद्र माना जाता है तो किसे केंद्र माना जाता है इसका अंसर होगा अनुमस्तिस 29 कोश्चन है देश की जनसंख्या अधिक होने पे जनता को सार्वजनिक सुविधाओं का समचित लाब नहीं मिल पाता है जिनमें प्रमुक है, जिनमें प्रमुक है सिच्छा, विवस्था की समस्या, रोजगार की समस्या, स्वास्त यों चिकिस्था, समंधी समस्या तो ये सभी इसके अंतरगत आ जाएंगे थर्टी कोश्चन है, जनसंख्या वृदि का परिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसके आवाज की समस्या, सिच्छा वाचिकिस्था की समस्या, खास समगरी की समस्या उप्युक्त सभी 31 question है हमारे देश में जनसंक्य अव्रिदि के कारण क्या है तो उप्यूपत ये सभी है विवाबंधन की मानता असिच्छावा अंध विश्वास विवा की ओसत आयू का कम होना जिसे संतानुत पत्ति के लिए एक लंबी अवदी मिलती है 32 question है वी संक्रमर विकरण प्रभाव साली है तो ये सत प्रतिसत नहीं है ये जो है वो सत प्रतिसत नहीं है 33 का है ऐसी नलिकाएं जिसमें प्रया असुद रूदिर बहता है कपाट पाए जाते हैं तता रक्त मंद गती से बहता है को क्या कहते हैं इसे सिरा कहते हैं 34 कोश्चन है कौन सी रक्त वाहिनी सुद रक्त को हिर्दय से बाहर सरीर में ले जाती है वो है महाधमनी 35 question है हिर्दय वर्णी द्रव वह द्रव है जो इसका अंसर है उप्युक सभी हिर्दय की दोहरी जिल्ली को तरल अत्वा गीला रखता है ये जो हिर्दय आवरण वाला द्रव है वो क्या करता है हिर्दय की दोहरी जिल्ली को तरल तता गीला रखता है हिर्दे की गती में भी ये सहायक होता है हिर्दे को धको या बाहरी अगातों से ये बचाता है इसका अंसर है उप्योग सभी 36 question है हिर्दे के किस कोष्ट की दिवार मोटी एवन दिर्ण होती है तो हिर्दे के जो है बाए निले की जो दिवाल होती है वो मोटी होती है और धिर्ण होती है बाए निले की दिवाल 37 है त्री वलनी कपाट क्या है या दाय अलिंद वा निले के बीच लगे रहते हैं त्री वलनी जो कपाट होते हैं वो दाय अलिंद वा निले के बीच लगे रहते हैं 38 question है रक्त में आक्सीजन की मात्रा कम होने पर वह लाल रंग बैगनी रंग में परवर्थित हो जाता है इसका अंसर है C 39 question, कौन सी कडिकाओं में हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है तो लाल रक्त कडिकाओं में पाया जाता है प्लेट लेट्स में भी मिलता है प्लाज्मा में भी पाया जाता है लेकिन स्वेत रक्त कडिकाओं में हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है तो इसका अंसर होगा B 40 question है Neutrophils क्या है इसका अंसर है ये सबी या एक बार की स्वेत रख्तिक कडिकाएं है इनकी संख्या स्वेत रख्तिक कडिकाएं में 70% तक होती है 70% क्या पाया जाता है Neutrophils WBC में इनका केंदरक बहुरूपी होता है 41 question है कडिका में स्वेत रख्तिक कडिकाएं है ये सबी जो है 42 question है कौनसी कडिका में कोशिका पारण की quality पाई जाती है तो WBC में जो कोशिका पारण की जो quality है वो पाई जाती है 43. निरान कोशिका है, निरान कैसी कोशिका है छतिग्रस निरान की पूर्थी असंबो है या आकार में बढ़ जाती है, इसकी आकरती अनिकोशिकाओं से भिन होती है तो उप्युक्त ये सभी सही है 44. नाणियों पर चढ़ा आवरण किस वसा युक्त पदार के दोरा निर्मित होता है तो जो नाणियों पर चढ़ा जो आवरण होता है वो माईलीन युक्त वसा युक्त पदार से बना होता है नाणियों पे चड़ा आवरण 45 question है सयुग्न क्या है सयुग्न जो है वो जब एक कोशिका के सूत्र दूसरी कोशिका के सूत्र से सयुग्त नहीं हो पाते तता दोनों के बीच जो अंतर रह जाता है वही सयुग्न कहलाता है 46 question किस अवस्था के समाजिक विकास में यौन विरोध की भावना पाई जाती है तो यौन विरोध की जो भावना है वो उत्तर बाले अवस्था में पाई जाती है 47 question है निसे धात्मक किस अवस्था का समाजिक वहवार है निसे धात्मक जो है वो पूर बाला अवस्था का एक समाजिक वहवार है 48. काईम क्या है? काईम जो है वो संकुचन एवं वीमोचन संकुचन एवं वीमोचन क्रिया के दोरा अमासे भित्य में भोजन का लेई के रूप में लेना ही ये काईम कहलाता है बोजन अमासे में लही के रुप में रहता है वो काईम केलाथा है 49. हार्मोंस किस बिमारी में फ्रियोक किया जाता है यह मधुमे में उसकिया जाता है 51. रेनिन अझाइम कौंसे रस्मित पाया जाता है रेनिन एंजाइम जठार रस में पाया जाता है 52 दख़ outlet मानो शरीर में यक्रित के दौरा लगबग कितना पित तयार होता है तो यक्रित के दौरा 40 ओस पित तयार होता है 53. हिपरिन क्या है हिपरिन जो है या एक पित रस के दौरा इस्तरावित एक पदार्त है जो रक्त को जमने से बचाता है ये क्या करता है रक्त को जमने से बचाता है है परे 54 question है आतो के किस भाग में एक लंबी सक्री नली पाई जाती है जो कि सरीर के लिए उपयोगी नहीं है परन्तु उसके बढ़ जाने पर ऑपरेशन के दौरा उसे निकलवाना पड़ता है उसे सीकम कहते है 55 question है अमासे की किस परत में नन्नी नन्नी ग्रंतिया पाई जाती है जो कि उसकी परत को चिकना बनाती है उसे हम लोग कहते हैं पेरिटोनियम परत जो की चिकना बनाती है 56 question है शरीर के किस भाग में एक अमल पाया जाता है जो कि प्रोटीन्स के पाचन वसूज महानी कारक जिवाणों को नश्ट करता है वो है अमासे 57 question है यकरित में इस्थित कौन सी रख्त नलिका के दोरा रूदिर अहार नाल के विविन भागों से आता है तो इसका अंसर है यकरित निवाही का सिरा के दोरा 58. सरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन नहीं होता है तो प्रोटीन का जो पाचन होता है वो मुख में नहीं होता है 59. सुस्मना का सबसे महातपूर कार क्या है? सुस्मना का सबसे महातपूर कार होता है प्रतिवर्ती क्रिया में भाग लेना इसका अंसर है C 60 question है भोजन पकड़ कर खाना या पुस्तक का अध्यन करना इत्यादी क्रियाओं का जो संचालन मस्तिस्क के किस भाग के दोरा किया जाता है तो या प्रमस्तिस्क के दोरा किया जाता है जैसे कि हम भोजन पकड़ कर खाते हैं 62 question है यकृत में एक ऐसा कौन सा छारिये पदार्थ होता है जो पक्वासे में आए अमल को उदासीन करने का काम करता है वो है sodium carbonate 63 सरीर का कौन सा अंग फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का निर्मान करता है तो जो लीवर होता है यकृत वो फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का निर्मान करता है 64 question है अमासे के दाई और वाले नीचले छोर को कहते हैं अमासे के दाई और नीचले छोर को पाई लौरिक दौर कहा जाता है 65 question दाट के भीतरी खोकले भाग में क्या भरा रहता है जिसके नश्ट होने पे दाट नश्ट हो जाता है उसे मज्जा कहते है 66 question मुख लार ग्रंती है मुख जो लार ग्रंती है वो है पैरोटिड ग्रंती 67 जठर रस किस पौश्टिक तत्त की पाचन क्रिया में सहायता पहुचाता है तो जो जठर रस होता है वो प्रोटीन्स के पाचन में सहायता पहुचाता है 68 question सराबी का लड़ खड़ाना मस्तिस्क के किस भाग के प्रुभावित होने के कारण होता है तो यह अनुमस्तिस्क जो है जब प्रुभावित हो जाता है उसके कारण ये होता है 69 question केंद्रिय तंत्र का तंत के किस भाग में धूसर द्रव अंदर तता सोयत पदा बाहर की ओर रहता है इसका अंसर है D मेरी रज तता मेडूला आप ले गेटा दोनों में ही ऐसा पाया जाता है 70 question है सुस्मना का सोयत पदा अतदिक महतपूर है क्योंकि इसका अंसर है उप्यूक सभी या इसनाय सुत्रों के दोरा निर्मित होता है या सरीर के विविन भागो और मस्तिस के मत संबंद बनाए रखता है यहीं से प्रेणा एवं संदेश आते हैं तो इसका अंसर है उप्यूक सभी 71 कोश्चन है व्यक्ति की मूल भूत प्रवित्य है वो भूख है नींद है इन में से यह सबी है 72 कोश्चन बुद्धिवा ज्यान का केंद्र माना जाता है बुद्धिवा ज्यान का जो केंद्र है उसे प्रमस्तिस को माना जाता है 73. अनुमस्तिस का कार है ? अनुमस्तिस क्या करता है ? यह पेशियों वा पेशियों में गतीपन नियंतरन करने का कार अनुमस्तिस का होता है 74 question अच्छ तन्तु या action का क्या कार है ये सूचनाओ को सरीर के एक सीरे से दूसरी लंबी दूरी वाले सीरे तक ले जाने का कार ये संपन्न करता है 75 है अंतर मुखी बहिर मुखी व्यक्तित्तु का वर्गी करण किस विद्वान ने किया है तो इसका वर्गी करण जो है जुंग ने किया है यहाँ पर मेरे 75 questions कम्प्लीट हुए तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जिससे मैं जो भी वीडियो बनाऊं वो आपको इसली मिल सकें थैंक्यू